Welcome back to my YouTube channel. और आज के सेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ business ethics versus business law. So start करते हैं अपना आज का सेशन। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि एथिक्स होते क्या हैं। बेसिकली एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि आपको पता होना चाहिए अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो अच्छा है या बुरा है, सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से, आपकी फैमिली के पर्सपेक्टिव से, आपके फ्यूचर गोल्स के पर्सपेक्टिव से। बेसिकली यहाँ पर कुछ आपकी वैल्यूज़ होती हैं, कुछ आपके स्टैंडर्ड्स होते हैं जो आपको गाइड करते हैं कि आपको कोई काम करना है या नहीं करना। इसी तरह जब हम बात करते हैं Business Ethics की, तो business ethics refers to principles, values and standard of conduct that guide the actions and decisions of individuals and organizations in the business world. तो बिजनेस के अंदर कह सकते हैं आपके Business Ethics कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, कुछ सिद्धांत होते हैं, कुछ आपकी वैल्यूज होती हैं या कुछ स्टैंडर्ड होते हैं जिनकी हेल्प से आप बिजनेस के अंदर अपने डिसीजंस लेते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या सही है, क्या गलत है। वो सब क्या होते हैं Business Ethics. It involves considering moral principles and values in the context of business practices and decision making. तो इनके अंदर हम दो चीज़ों को इंक्लूड करते हैं Business Ethics के अंदर। एक होते हैं आपके मोरल प्रिंसिपल्स और दूसरी होती है वैल्यूज। लेकिन ये हम इंडिविजुअल के पर्सपेक्टिव में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बिजनेस के पर्सपेक्टिव में कि बिजनेस की क्या वैल्यूज हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं, उनके हिसाब से हम अपने डिसीजंस को लेते हैं कि हमें क्या वर्क किस टाइम करना है, क्या डिसीजन लेना है। तो बेसिकली ये होते हैं आपके Business Ethics. इसमें आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैं बात करता हूँ, अ, टोबैको इंडस्ट्री। टोबैको इंडस्ट्री, अगर मैं एथिकली बात करूँ कि टोबैको हमारी सोसाइटी के लिए, हमारे यूथ के लिए अच्छी नहीं है, बट अगर मैं बिजनेस के पर्सपेक्टिव से बात करता हूँ, कोई ऐसी कंपनी है जो टोबैको का, अ, कह सकते हैं प्रोडक्शन कर रही है, तो उसके प्रिंसिपल्स, उसके मोरल्स, उसकी वैल्यूज क्या है कि इनके थ्रू अपनी सेल्स को बढ़ाना, अपनी ग्रोथ को बढ़ाना। तो क्या करेगी, उनकी सेल्स भी करेगी, प्रोडक्शन भी करेगी। क्योंकि यहाँ पर हम इंडिविजुअली बात नहीं करते, यहाँ पर हम बात करते हैं बिजनेस के पर्सपेक्टिव से। तो ये होता है आपका Business Ethics. अब इसके क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहला है integrity, upholding honesty and truthfulness in all business dealing. जब आप कह सकते हैं Business Ethics को फॉलो कर रहे हैं, आपके बिजनेस के अंदर आप एथिक्स को इंक्लूड कर, करते हैं, मतलब आपके पास मोरालिटी है, आपके पास कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ कोड ऑफ कंडक्ट हैं, जिनकी हेल्प से ही आप अपने डिसीजंस लेते हैं, तो कहीं ना कहीं उस बिजनेस के अंदर आपकी जो बिजनेस जितनी भी डीलिंग्स होंगी उनके अंदर आप इतना फेयर रहोगे, ट्रांसपेरेंट रहोगे, ऑनेस्ट रहोगे।
दूसरा पॉइंट है आपका कंपोनेंट फेयरनेस, क्योंकि जब आप एथिक्स को फॉलो कर रहे हैं मतलब आपको ये पता है कि क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, क्या सही है, क्या गलत है। अगर आप इन सभी चीज़ों को फॉलो करोगे तो कहीं ना कहीं आप फेयर रहोगे। किसके साथ? अपने स्टेक होल्डर्स के साथ फेयर रहोगे, आप अपने कस्टमर्स के साथ फेयर रहोगे, अपने एम्प्लॉयज़ के साथ, अपने कॉम्पिटिटर्स के साथ और आपके जो भी अदर स्टेक होल्डर्स हैं जो कि आपके बिजनेस से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट है responsibility. Acknowledging and taking responsibility for the impact of business decision on society and environment. आप कोई भी बिजनेस करो उसके लिए आपको रॉ मटेरियल्स चाहिए, आपको कह सकते हैं रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होती है। वो कहाँ से लेते हैं आप? सोसाइटी से या इन्वायरमेंट से। तो अगर आप Business Ethics को प्रॉपर फॉलो कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो कहीं ना कहीं आप उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेते हैं कि अगर आपके बिजनेस की वजह से आपकी सोसाइटी पर, आपके इन्वायरमेंट पर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव इफेक्ट आता है, और उसको आप कोशिश करोगे कि हरदम पॉजिटिव ही रहे, वो नेगेटिव ना होए। नेक्स्ट वन is transparency. जब आप एथिकल हैं, आप एथिक्स को फॉलो कर रहे हैं, आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसको इंक्लूड कर रखा है, तो कहीं ना कहीं आपकी जितनी प्रैक्टिसेस होंगी, आपकी परफॉर्मेंस होंगी, आपके कह सकते हैं ऑपरेशंस हैं, आपका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, इन सभी के अंदर एक ट्रांसपेरेंसी रहेगी। ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा कि जो कुछ आप अनएथिकल वर्क कर रहे हैं बियॉन्ड अपने रूल्स रेगुलेशंस रिस्पॉन्सिबिलिटी से बाहर जाके। And last one is respect. So treating individual with dignity and respecting their rights and diversify diversity. जब हम बात करते हैं कंपोनेंट्स की, बिजनेस की, Business Ethics की, तो वहाँ पर हमें एक दूसरे की रिस्पेक्ट को भी प्रॉपर करना होता है। ये नहीं है कि हम किसी की पोजीशन के हिसाब से उसका रिस्पेक्ट ना करें या उसके साथ एक अच्छा फेवरेबल बिहेवियर ना करें। तो ये कुछ कंपोनेंट्स होते हैं हमारे Business Ethics के। अब बात करते हैं कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन क्यों इसको अपने बिजनेस के अंदर इंक्लूड करता है, अप्लाई करता है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंस है reputation. Ethical business practices contribute to a positive reputation, fostering trust among customers and stakeholders. अब हम बात कर रहे हैं Business Ethics के इंपॉर्टेंस की। अगर हम टीसीएस की बात करते हैं, टीसीएस, टीसीएस के एथिक्स इतने अच्छे हैं कि उसकी, उसके एथिक्स की वजह से ही मार्केट में उसकी एक अलग ही रेपुटेशन है, उसकी एक गुडविल है। अगर वो कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च करता है मार्केट में तो उसकी रैंडम डिमांड होती है। रीजन क्या है? क्योंकि उसकी रेपुटेशन, उसके एथिक्स इतने अच्छे हैं मार्केट में कंपैरिजन टू their contributors, या कह सकते हैं उसके जो भी कॉम्पिटिटर्स हैं, तो वहाँ पर ये कहीं ना कहीं उसको हेल्प करते हैं उसकी रेपुटेशन को इंक्रीज करने में, एक पॉजिटिव इमेज को क्रिएट करने में।
नेक्स्ट है legal compliances. While ethics goes beyond legal requirements, ethical behaviour often align with and may even exceed legal standards. अब जब आप हरदम एथिकल रहोगे, एथिक के हिसाब से ही काम करोगे, तो आप कभी भी इलीगल एक्टिविटीज़ को, इलीगल वर्क्स को नहीं करोगे। तो कहीं ना कहीं जब आप एथिक्स को फॉलो कर रहे हो तो आप सारे के सारे अपने आपके जो लीगल कॉम्प्लायंसेज होती हैं उनको भी फुलफिल करते रहोगे। नेक्स्ट है employee morale. A commitment to ethical practices can enhance employee morale and engagement. अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन के, आपके बिजनेस के एथिक्स अच्छे हैं तो कहीं ना कहीं वो आपके एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करेंगे, इंगेज रखेंगे उनके काम में, कि जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा कमिटमेंट शो कर सकें आपके काम में, आपके बिजनेस में। तो ये तो हमारे इंपॉर्टेंस थे Business Ethics के। अब हम बात करते हैं चैलेंजेस के बारे में। तो दो मेन चैलेंजेस आते हैं आपके Business Ethics के अंदर। सबसे पहला आता है बैलेंसिंग इंटरेस्ट और दूसरा होता है ग्लोबलाइजेशन। तो अगर हम बैलेंसिंग इंटरेस्ट की बात करते हैं, businesses often face challenges in balancing the interest of different stakeholders, including shareholders, employees and the broader community. अब आप खुद देखिए, हर किसी के Business Ethics अलग होते हैं, हर किसी के एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। अब अगर कोई एम्प्लॉयज़ है तो उसका एथिक्स क्या है, वो अपना प्रॉपर वर्क करे, अपना कमिटमेंट शो करे ऑर्गेनाइजेशन के लिए। ऑर्गेनाइजेशन का एथिक्स क्या है कि वो अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट को मार्केट में प्रोवाइड करे। कंज्यूमर्स का एथिक्स क्या है कि अगर उन्हें कोई अच्छा प्रोडक्ट मिलता है तो उसके बराबर वो उसकी वैल्यू को पे करें। मतलब हर किसी के एक अलग एथिक्स होते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं, चाहे आपको शेयर होल्डर्स हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, कस्टमर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, डेटर्स हैं। तो हर किसी के एथिक्स को एक साथ बैलेंस कर कर चलना बहुत डिफिकल्ट होता है कि इन सभी के इंटरेस्ट में काम किया जाए, जो भी हम करें, चाहे हम ऑपरेशंस की बात करें, चाहे डिसीजन मेकिंग हो, चाहे हमारा कोई वर्क हो। तो सबसे पहला चैलेंज यही है कि हमारे पास बहुत सारी इंटरेस्टेड पार्टीज होती हैं बिजनेस के अंदर, उन सभी के इंटरेस्ट को एक साथ बैलेंस करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है in the perspective of Business Ethics. And second one is globalization. So operating in diverse cultural and legal environment can present ethical challenges and norms and values. जब आप एक कंट्री के अंदर अपने बिजनेस को ऑपरेट कर रहे हैं तो उस कंट्री के हिसाब से आप अपने रूल्स, रेगुलेशंस, अपने एथिक्स को डेवलप कर सकते हैं, नॉर्म्स को डेवलप कर सकते हैं। लेकिन जब आप मल्टीपल कंट्रीज में एक साथ अपने बिजनेस को करते हैं तो हर कंट्रीज के नॉर्म्स अलग हैं, उनके रिलीजन अलग हैं, उनकी वैल्यूज अलग हैं, उनके स्टैंडर्ड अलग हैं। तो एक साथ मल्टीपल कंट्रीज के कल्चर को, लीगल रिक्वायरमेंट को, उनके इन्वायरमेंट को एक साथ कॉम्बिनेशन बनाकर एक बैलेंस इस्टेब्लिश करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये आपकी दो मेजर चैलेंजेस हैं आपके Business Ethics के अंदर।
अब हम बात करते हैं बिजनेस लॉज के बारे में कि बिजनेस लॉज किस तरह अलग होते हैं आपके Business Ethics के। So business laws also known as commercial law और corporate law encompasses the rules, statutes and regulations that govern business activities. It provides a framework for the creation, operation and dissolution of business as well as addressing legal relationship between entities and individuals. तो बिजनेस लॉ को हम कॉमर्शियल लॉ और कॉर्पोरेट लॉ भी कहते हैं। इसके अंदर बेसिकली आपके रूल्स, रेगुलेशंस होते हैं कि किसी भी तरह आप बिजनेस की एक्टिविटी को गवर्न करोगे, उसको आगे कंटिन्यू चलाते रहोगे। इसके अंदर एक फ्रेमवर्क होता है जो आपको बताता है कि अगर आपको कोई बिजनेस ऑपरेट करना है, कोई बिजनेस क्रिएट करना है, कोई बिजनेस स्टैब्लिश करना है, तो कैसे स्टैब्लिश करोगे उसे, किन रूल्स रेगुलेशंस का फॉलो करोगे, किन किन डिपार्टमेंट से आपको परमिशन लेनी है, क्या रेगुलेशंस होने चाहिए, क्या नॉर्म्स होने चाहिए, उसके बाद फिर किस तरह आप उस बिजनेस को ऑपरेट करोगे। ऑपरेशंस के लिए भी आपके पास कुछ रूल्स रेगुलेशंस, कुछ स्टैंडर्ड होते हैं, उनको फॉलो करना पड़ेगा। और इन केस अगर आप डिसोल्यूट कर रहे हैं अपने बिजनेस को, तो वो किस प्रोसेस के थ्रू आप करोगे। तो ये बेसिकली सारा क्या होता है, बिजनेस लॉ के अंदर इसको इंक्लूड करते हैं। इसके अंदर आपको बताया जाता है, एक फ्रेमवर्क होता है किस तरह आपको बिजनेस स्टैब्लिश करना है, किस तरह उसको रन करना है और किस तरह उसको डिसोल्यूट करना है। और इसके साथ ही साथ ये भी बात करता है कि अगर किसी इंडिविजुअल्स के साथ या कोई भी हमारा जो भी स्टेक होल्डर है, कोई भी एंटिटीज है, उनके साथ अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है या कोई भी रिलेशन है, तो उस रिलेशनशिप को, उस कॉन्फ्लिक्ट्स को किस तरह लीगली आप स्टैब्लिश करोगे, सॉल्व आउट करोगे। ये सारी चीज़ें हम कहाँ देखते हैं, बिजनेस लॉज के अंदर। तो बेसिकली ये रूल्स और रेगुलेशंस के बारे में बात करता है जो कि हर बिजनेस को फॉलो करने कंपलसरी होते हैं। यहाँ पर आपके पास कोई चॉइस नहीं होती कि आप इन्हें ना फॉलो करो। एथिक्स में आपके पास चॉइस है कि आप करोगे या नहीं करोगे, बट लॉस के अंदर कंपल्शन होता है कि आपको इन्हें फॉलो करना ही करना है। अब इनके अंदर क्या-क्या हमारे कंपोनेंट्स होते हैं, तो सबसे पहला है कॉन्ट्रैक्ट्स। तो govern contracts between parties, specifying rights, obligations and remedies in case of breaches. एक तरह से कह सकते हैं हर बिजनेस के अंदर एक कॉन्ट्रैक्ट होता है बिटवीन पार्टीज। अब हो सकता है एक बिजनेस उसके अंदर दो पार्टनर, तीन पार्टनर हैं। अब हो सकता है एक बिजनेस मल्टीपल कंट्रीज में बिजनेस डील कर रहा है, उसके क्रेडिटर्स भी हैं, उसके सप्लायर्स भी हैं, उसके कस्टमर्स भी हैं। तो हर किसी के साथ उसका एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, हर किसी के साथ एक स्पेसिफिक राइट्स होते हैं, एक ऑब्लिगेशंस होते हैं, कुछ अपनी ड्यूटीज होती है, उन्हें उन ड्यूटीज को, उन ऑब्लिगेशंस को, उन राइट को फुलफिल करना होता है। Second one is torts, addressing civil wrongs such as negligence और international harms that result in harm to individual और बिजनेसेस। अब यहाँ पर होता है कि जब आप इंटरनेशनल लेवल पर कोई काम कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको देखना होता है कि आपकी किसी भी बिजनेस एक्टिविटी की वजह से इंटरनेशनल लेवल पर कोई हार्म ना हो, कोई नेग्लिजेंस की वजह से कोई इंटरनेशनल लेवल पर कोई कह सकते हैं प्रॉब्लम क्रिएट ना हो आपके इंडस्ट्री में, आपके बिजनेस में। तो टॉर्ट्स उन सभी चीज़ों को, उन सभी मिस्टेक्स को, उन सभी एक्टिविटीज़ को एड्रेस करता है। अगर ऐसा कोई कॉन्फ्लिक्ट आ भी जाता है तो उसको सॉल्व आउट करने का काम कौन करता है? हमारा टॉर्ट्स करता है, जो कि एक बेसिकली प्रोसेस है। Next one is business organisations. So governs the formation and operation of different business structures like corporations, partnerships and LLP, जिसे कि आप लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप या कंपनीज भी बोल सकते हैं। तो ये होता है कि इसके अंदर आपके ऑर्गेनाइजेशन किसी ना किसी एक टाइप का होगा। हो सकता है आपका ओपीसी है, मतलब वन पर्सन कंपनी, आप एलएलपी चला रहे हैं, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, आप कंपनीज लगा रहे हैं, प्राइवेट कंपनीज चला रहे हैं, पब्लिक कंपनीज चला रहे हैं, पार्टनरशिप आपकी कॉर्पोरेशन, मतलब किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन है, कोई ना कोई एक ऑर्गेनाइजेशन आपका जरूर होगा इनमें से। Next one is intellectual property. So protect creation of the mind such as patent, trademark and copyright. Her business के अंदर कुछ ना कुछ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज होती हैं, चाहे वो आपके पेटेंट हो, आपके ट्रेडमार्क हो या आपकी कॉपीराइट्स हो। इन सभी को हम किसकी हेल्प से प्रोटेक्ट करते हैं? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की हेल्प से। Next one is employment laws. तो regulates the relationship between employers and employees, including issue related to wages, working conditions and discriminations. तो मोस्टली ऑर्गेनाइजेशंस में ये तीन ही इशू होते हैं जिनके ऊपर की मोस्टली कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। एक उनकी वेजेस, दूसरा उनका वर्किंग कंडीशंस और थर्ड वन is discrimination. तो बिजनेस लॉज के अंदर एम्प्लॉयमेंट लॉ आते हैं जो इन सभी को डील करते हैं। अब देखते हैं कि बिजनेस लॉज के क्या इंपॉर्टेंस हैं। तो सबसे पहले अगर इंपॉर्टेंस की बात करूं तो वो है legal compliances. Basically businesses must adhere to the law to avoid legal consequences such as fines, lawsuits and even closure. अगर आप बिजनेस लॉज को फॉलो कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जितनी भी लीगल कॉम्प्लायंसेस होती है आप उन सभी को भी फॉलो करोगे और ऐसे किसी भी कॉन्सिक्वेंसेस को अवॉइड करोगे जिसकी हेल्प से या जिसकी वजह से आपको फाइन पड़ सके, आपके बिजनेस के ऊपर कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट आए। तो कहीं ना कहीं आपके लीगल कॉम्प्लायंसेस को फॉलो करने में, उनको फुलफिल करने में आपकी हेल्प करता है। Next one is dispute resolution. अब अगर आपके बिजनेस के अंदर किसी पार्टीज के साथ, आपके कॉम्पिटिटर्स के साथ या अपने एम्प्लॉयज में ही कोई कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है तो कहीं ना कहीं हम बिजनेस लॉ की हेल्प से उस कॉन्फ्लिक्ट को ईजिली या उस डिस्प्यूट को ईजिली रिसॉल्व कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं with the help of business law. And third one is contractual certainty.
Clear legal framework help ensure that the contractual agreement are enforceable and protect the interest of parties involved. अब बिजनेस लॉस की वजह से क्या कर पाते हैं हम, हम कोई अगर कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं तो एक उसको एग्रीमेंट में कन्वर्ट कर कर एनफोर्सेबल कर सकते हैं कि हाँ ये नहीं है कि फ्यूचर में आपके एग्रीमेंट को कोई मना कर सके। कि हो सकता है आपने एग्रीमेंट किया, अभी दोनों पार्टीज को बराबर बेनिफिट था, लेकिन कुछ टाइम बाद दूसरी कंपनी आपके आपने प्रोडक्शन कर दिया प्रोडक्ट का और दूसरी कंपनी जाकर उसको मना कर दी कि मैं इसको नहीं परचेज करूंगी, तो आपका लॉस हो सकता है। उस कंडीशन में बिजनेस लॉस आपको कह सकते हैं एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कर देता है कि हाँ अब कोई भी ऐसी पार्टी जो आपके इंटरेस्ट के अगेंस्ट अगर काम करेगी according to your rules regulations और एग्रीमेंट, तो वो उस चीज़ को नहीं कर पाएंगे। अगर वो करेंगे भी ऐसा तो उनको उसके नेगोशिएशन के लिए कुछ ना कुछ पे बैक करना पड़ेगा। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंस। अब देखते हैं इसके चैलेंजेस के बारे में। तो सबसे पहला है कॉम्प्लेक्सिटी। तो business law is often intricate, requiring businesses to seek legal expertise to navigate and ensure compliances. क्योंकि बिजनेस लॉ इतने ज़्यादा कॉम्प्लिकेट है, हर किसी पर्सन के लिए इनको समझ पाना ईजी नहीं है। तो अगर आपका कोई बिजनेस है तो आपको एक लीगल एक्सपर्ट की नीड होती है जो इन सभी कॉम्प्लायंसेस को ईजिली समझ सके और आपके बिजनेस में इंश्योर कर सके इन सभी के रूल्स, रेगुलेशंस और इनके वर्क को। Second one is evolution. Laws may change over time due to legal precedent, legislation और societal shift requires businesses to stay informed and adapt. अब इवोल्यूशन हो रहा है हर चीज़ का, डे बाय डे नए रूल्स रेगुलेशंस आते रहते हैं। जैसे हम बात करते हैं इनकम टैक्स से, तो इनकम टैक्स मोस्टली हर ईयर कुछ ना कुछ में चेंज अमेंडमेंट आ जाते हैं। तो आपको इवोल्यूशन के साथ जैसे जैसे चेंज हो रहा है आपको हरदम स्टे इन फॉर्म और ऐसा होना चाहिए कि हाँ जैसे ही कोई अपडेट आता है मार्केट में, कोई रूल रेगुलेशन में चेंज होता है हमारे बिजनेस लॉज में, तो उसके बारे में आपको अवेयर होना पड़ेगा। उसके हिसाब से फिर आप अपने बिजनेस को ईजिली आगे कंटिन्यू कर पाओगे, अदरवाइज आपको लॉस होने या कह सकते हैं आपके ऊपर फाइन भी आ सकते हैं। तो ये आपके दो मेजर चैलेंजेस थे बिजनेस लॉस के। तो एक बार इन दोनों के बीच हम डिफरेंस देख लेते हैं, डिफरेंस क्या होता है। तो अगर डेफिनेशन की बात करता हूँ बिजनेस लॉस की, तो governs rules, statutes and regulations in business. Basically इसमें अंदर रूल्स रेगुलेशंस होते हैं जो एक बिजनेस को गवर्न करने ही पड़ते हैं। अगर मैं एथिक्स की बात करता हूँ तो इसके अंदर हमारे होते हैं principle, values and moral standards. ये कोई कंपलसरी नहीं होते बेसिकली, लेकिन ये आपको एक डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं कि किस तरह आप अपने वर्क को, अपने ऑपरेशंस को, अपने डिसीजंस को ले सकते हैं। तो ये कह सकते हैं कंपलसरी होते हैं, ये आपके ऑप्शनल होते हैं। फोकस क्या होता है इन दोनों के बीच में? Legal compliances and regulatory framework. तो बिजनेस लॉ का मेन फोकस होता है कि आपके जो भी लीगल कॉम्प्लायंसेज हैं, जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, उनको फॉलो करें आप। लेकिन Business Ethics के अंदर फोकस क्या होता है? Moral and ethical behaviour in business. तो अगर हम इनके ओरिजिन की बात करते हैं कि कहाँ से ओरिजिनेट हुए हैं हमारे Business Ethics और Business Law, तो अगर मैं लॉ की बात करता हूं तो derived from statutes, regulations and legal precedent. अगर मैं एथिक्स की बात करता हूं तो arises from societal norms, values and morality. तो एथिक्स बेसिकली आपकी सोसाइटी के रूल्स, नॉर्म्स, उनके स्टैंडर्ड से इनको डिराइव किया गया है कि सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से क्या सही है, क्या उनकी वैल्यूज होनी चाहिए, क्या नहीं आनी चाहिए। ये जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफर होते रहते हैं। लेकिन जो हमारे बिजनेस लॉज हैं, हमारे कह सकते हैं रूल्स, रेगुलेशंस, लीगल फॉर्मेलिटीज, इन सब की तरफ से इनको डिराइव किया गया है। एनफोर्समेंट की बात कर लेते हैं कि enforcement by legal authorities, non compliances may lead to legal consequences. And अगर हम Business Ethics की बात करते हैं, वॉलेंटरी एडहेरेंस, नो कंप्लायंस में डैमेज रेपुटेशन। तो अगर आप बिजनेस लॉस को फॉलो नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं उससे आपके बिजनेस को लॉस झेलना पड़ेगा। आपके ऊपर हो सकता है जो लीगल कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं उनको भी आपको फेस करना पड़े, क्योंकि ये चीज़ें लीगली एनफोर्स होती हैं, आपको करनी ही करनी है। जैसे मैंने कहा था ये कंपलसरी पार्ट है बिजनेस का। लेकिन एथिकल की बात करता हूं मैं, एथिक्स की बात करता हूं, तो वो कोई कंपलसरी नहीं होती है आपके लिए, बट कहीं ना कहीं अगर आप एथिकल नहीं होगे तो वो चीज़ आपकी जो रेपुटेशन है उसके ऊपर एक नेगेटिव इफेक्ट कर सकती है। अब इनके स्कोप देख लेते हैं। So provide a framework for business operations, contracts and intellectual property rights etcetera. अगर हम एथिक्स की बात करते हैं तो इसके स्कोप क्या है? Address the conduct and decisions of individuals and organisations. तो लॉस के अंदर हम बात करते हैं कि हम कह सकते हैं इनकी हेल्प से अपने बिजनेस के अंदर उसके ऑपरेशंस को, अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को, अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज को एक तरह से एक फ्रेमवर्क करते हैं, एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करते हैं। लेकिन एथिक्स के अंदर हम क्या करते हैं, Business Ethics बेसिकली हमें हेल्प करता है कि बिजनेस के अंदर डिसीजन किस तरह लेने चाहिए, एक डायरेक्शन प्रोवाइड कर देता है कि हम आप इस तरह डिसीजन ले सकते हैं, आपका ऑर्गेनाइजेशन इस तरह रिएक्ट करना चाहिए, उसका बिहेवियर इस तरीके का होना चाहिए। नेक्स्ट है purpose. So ensure orderly business transactions and resolve disputes. और अगर मैं एथिक्स की बात करता हूं तो guides behaviour beyond legal requirement.
तो बिजनेस लॉ का पर्पस ये है कि आपके बिजनेस के ट्रांजेक्शन्स को इंश्योर किया जा सके कि वो सारी सही हों और आपके जो भी डिस्प्यूट्स हों उनको प्रॉपरली रिसॉल्व किया जा सके। लेकिन एथिक्स से बात करता है कि आपका जो बिहेवियर है वो सही होना चाहिए, आप सोसाइटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए, आपका वर्क ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, आप ट्रस्टेबल होने चाहिए। Basically it beyond legal requirement. अब सोर्सेज ऑफ रूल्स, इनके सोर्सेज क्या हैं इन रूल्स के? तो अगर बिजनेस लॉज की बात करूंगा तो इसको कहाँ से क्रिएट किया जाता है? लेजिस्लेशन से, हमारे कोर्ट डिसीजन से और रेगुलेटरी एजेंसी से। तो यहाँ से इन सभी लॉज को बनाया जाता है। एथिक्स की बात करूंगा, हमारे मोरल प्रिंसिपल्स, सोसाइटल नॉर्म्स और इंडिविजुअल वैल्यूज, यहाँ से इनका ओरिजिन होता है। कॉन्सिक्वेंसेस की बात कर लेंगे तो legal consequences such as fine, lawsuits और क्लोजर फॉर नॉन कॉम्प्लायंसेस। लेकिन हम जब कॉन्सिक्वेंसेस की बात कर रहे हैं और आपने बिजनेस लॉस को फॉलो नहीं किया अपने बिजनेस के अंदर, तो उसकी वजह से आपको हाई पेनल्टी पे करनी पड़ सकती है, आपके ऊपर फाइन्स आ सकते हैं, आपके बिजनेस को बंद भी किया जा सकता है। लेकिन एथिक्स के अंदर ऐसा कोई कंपल्सन तो होता नहीं है, लेकिन उसके फिर भी कुछ कॉन्सिक्वेंसेस तो हैं ही, वो देखते हैं। तो पहला कॉन्सिक्वेंस क्या है कि reputational damage, loss of trust and strained relationship for unethical behaviour. Basically यहाँ पर आपकी जो एक इमेज है, एक जो गुडविल है मार्केट के अंदर, वो खराब हो जाती है अगर आपका बिजनेस एथिक्स को फॉलो नहीं करता। एडहेरेंस, तो mandatory business must comply with established law, या एग्जैक्टली क्योंकि ये कंपल्सरी होते हैं, इनको आपको फॉलो करना ही करना है। लेकिन जो भी आपका बिजनेस एथिक्स होता है, ये चॉइस होती है बिजनेस के पास कि वो अपने वर्क में इन प्रैक्टिसेस को फॉलो करे या ना करे। अब अगर मैं फ्लेक्सिबिलिटी की बात करता हूं तो हमारे जो बिजनेस लॉज होते हैं can be rigid as it follows standard legal framework. ये बिल्कुल सॉलिड होते हैं, रिजिड होते हैं, फिक्स होते हैं कि इनको आप अपने हिसाब से चेंज नहीं कर सकते। ये जैसे रूल्स रेगुलेशन जैसे इनको स्टैब्लिश कर रखा है उसी हिसाब से इनको आपको यूज करना पड़ेगा। लेकिन Business Ethics ये डिपेंड करता है कि हमारी क्या कंडीशन है, हमारी क्या सिचुएशन है, उसके हिसाब से हम इनको फ्लेक्सिबिलिटी चेंज कर सकते हैं, अमेंड कर सकते हैं अपने काम के हिसाब से। Last one is resolution of disputes. तो resolve through legal process and court. अब बिजनेस लॉ का अगर कोई डिस्प्यूट है तो कैसे रिजॉल्व होगा? वो होगा लीगल प्रोसीजर या फिर आपके कोर्ट के थ्रू। लेकिन अगर आपका कोई Business Ethics का आपके पास कोई डिस्प्यूट आ गया है तो वो कैसे होगा रिजॉल्व? वो होगा आपका इंटरनल रेजोल्यूशंस के थ्रू, मीडिएशन के थ्रू, या फिर आपके जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स होते हैं उनके थ्रू आप अपने Business Ethics के डिस्प्यूट्स को सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो ये बेसिकली डिफरेंस थे आपके Business Ethics और बिजनेस लॉज में। I hope आपको अब क्लियर हो गया होगा कि Business Ethics किस तरह डिफरेंट है हमारे बिजनेस लॉज से। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी ऐसी और वीडियो के साथ। So stay tune, stay connected with ScoreMax.